नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पशु डेयरी शेड के बारे में। शेड बनाते समय बुनियादी वसूलों को ध्यान में रखना चाहिए। शेड सादा, हवादार और जानवरों के लिए आरामदायक हो और हमारे लिए सुविधाजनक हो, ऐसा शेड का निर्माण करना चाहिए। एक अच्छा शेड कम मजदूर में बेहतर अच्छा काम कर सके, ऐसा शेड डिजाइन होना चाहिए। दोस्तों, शेड में वेंटिलेशन का खासा ध्यान रखना चाहिए। खिड़की होनी चाहिए जिससे रोशनी आ सके। शेड का डिज़ाइन ऐसा हो कि आराम से, आरामदेह माहौल में पशु खुला छोड़ा जाए और 24 घंटे पानी पी सके और दाना खा सके। फार्मर पर काम करने वाले लो, लोगों के लिए जानवरों की रखवाली और उन्हें दाना देना आसान हो। शेड मौसम के आधार पर हो, सर्दियों में ज़्यादा धूप, गर्मियों में ज़्यादा देर तक छाया शेड में रहे। इर्द गिर्द साफ़ सफाई हो, शेड की सफाई और मुसलसल देखभाल हो सके। दोस्तों, जब शेड का निर्माण किया जाए तो ऐसी जगह का इस्तेमाल किया जाए जहां ज़रूरत के हिसाब से जानवर बाहर आराम से घूम फिर सके। शेड की जगह हमेशा इर्द गिर्द की जगह से ऊंची हो ताकि आसानी से सफाई हो सके। ताज़ा और साफ़ पानी का इस्तेमाल ज़रूरत के हिसाब से उपलब्ध हो। गर्मियों में हवा का शेड से निकलने का जगह हो। dairy farm आबादी से दूर हो, मार्केट तक मिल्क पहुंचाना आसान हो। गांवों से जुड़ता सड़क के नज़दीक हो, बिजली की सप्लाई आसान हो। मैनुअल से होता है और ऑर्गेनाइज जो है ऑटोमेटिक वो पूरा मशीन के द्वारा होता है। इसे मैकेनाइज्ड भी बोलते हैं। शेड बनाने से पहले कुछ अहम बातों का ख्याल रखें। शेड पूरब से पश्चिम की तरफ होना चाहिए। हर जानवर के बीच शेड में चार बाई चार फीट का दूरी होना चाहिए। चार बाई चार फीट पर पाँच इंच का ईंट या लोहे के एंगल का दीवार होना चाहिए। दोनों शेडों के बीच में दूरी कम से कम छः से आठ फीट का होना चाहिए। पावर टेलर से भी ताकि चारा डालने में सुविधाजनक हो या फिर इसके फेस टू फेस शेड में गाय को खड़ा होने के लिए आठ से दस फीट की जगह होना चाहिए। खुला जगह कम से कम तीस से पैंतीस फीट का होना चाहिए। खुला जगह में बालू डालकर आरामदेह बनाते हैं गाय को घूमने के लिए, जिससे गाय खुश रहेगी और जब खुश रहेगी तो दूध भी ज़्यादा देगी, गाय स्ट्रेस में नहीं होगी तो dairy farm में बेनिफिट होगा। आपकी जानकारी के लिए जानवर के खड़े होने वाला बरामदों का छत 12 से 13 फीट होती है। मुंह के तरफ फ्रंट से 12 फीट और बैक तरफ 13 फीट का होना चाहिए। 10 से 11 फीट गाय के पीछे बेहतर माना गया है। बेहतर सफाई के लिए हर 25 फीट में एक फीट ढलान होना चाहिए। दोस्तों, दाना रखने वाला रूम भी होना चाहिए, दवाई रखने वाला आलमीरा होना चाहिए, चारा कटिंग रूम होना चाहिए, बीमार जानवरों के लिए हो जाना चाहिए, जिससे कि आराम से जो भी मूत्र है वो बाहर निकल सके। शेड को टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए फैन फॉगर सिस्टम होना चाहिए और टेम्परेचर मशीन का भी इस्तेमाल करना चाहिए। फिर मिल्किंग मशीन ज़रूर होना चाहिए फार्म में, गोबर ढोने वाला छोटा ट्रॉली होना चाहिए और इसके साथ ही मैनुअल स्क्राइपर मशीन होना चाहिए जो गोबर एकत्रित करता है। समरसेबल पानी सिस्टम को ऑपरेट करने के लिए भी होना बहुत ज़रूरी है। स्प्रे या गाय को धुलाई के लिए प्रेशर वाटर प्रेशर पंप होना चाहिए। गाय के नाद में आटोमेटिक वाटर system होना चाहिए जिससे गाय अपने इच्छा अनुसार पानी पी सके। शेड में म्यूजिक सिस्टम होना चाहिए जो कि गायों को मतलब हैप्पीनेस प्रदान करता है, खुशी महसूस कराता है। और ऑटोमेटिक मैं मसाज सेंसर ब्रश होना चाहिए, जिससे गायों को खुजली करना है तो भी गाय आराम से उसमें खुजली कर सके। शेड बनाते समय फर्श पर पैर फिसलने से बचने के लिए लंबा लाइन खींचना चाहिए। पूरा एरिया का बाउंड्री वाल होना चाहिए। एक दाना एक रूम होना चाहिए। दोनों ओर नाद के बीच का दीवार दो से 2.5 फीट ज़्यादा ऊंचा होना चाहिए और थोड़ा गड्ढा ज़्यादा होना चाहिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक भूसा रख सके। शेड का बाउंड्री बाउंड्री वाल सात से छः आठ फीट के बाद पाँच से छः फीट खुला चारों तरफ से होना चाहिए। उसमें जाली लगा होना चाहिए। खुला जगह के बीच में गोलाकार बड़ा नाद या लंबा नाद भी एक होना चाहिए। गाय ज़्यादा दूध देने वाली गाय के लिए काऊ मैट की भी ज़रूरत होती है। सीमेन स्टोर करने के लिए एक एआई कंटेनर की ज़रूरत होती है, वो भी होना चाहिए एक फार्म में। सीसीटीवी कैमरा भी फार्म पर इंस्टॉल करवाना चाहिए। समथिंग समथिंग इसका तीस हज़ार प्राइस पड़ता है। काऊ में सेंसर बेल्ट भी गले में लगा होना चाहिए, जो पूरा बायोडाटा कंप्यूटर के माध्यम से मालिक तक ऐप के द्वारा मोबाइल में या लैपटॉप में पहुंचाता है। एग्जॉस्ट फैन भी जो गंदा हवा को बाहर खींच सके होना चाहिए। बछड़ी के लिए भी जाली वाला शेड होना चाहिए। वेंटिलेटर फैन भी होना चाहिए। दोस्तों, आगे है फार्म के आगे गेट के पास छः फीट गड्ढा होना चाहिए। दोस्तों, इसमें पानी भर के परमानेंट रखना चाहिए ताकि पानी भरने से इसमें गाय जब बाहर निकले तो इसमें पैर उनके बार बार उसके अंदर जाए और जिससे पैर उनका साफ हो करके गाय बाहर आए। रबर मैट को हर सप्ताह में हटाकर ब्लीचिंग पाउडर से सफाई करना चाहिए। मैट काऊ का लंबा 40 फीट वाला ही लेना चाहिए, जो लंबा यहाँ से लेकर के 40 फीट तक कवर कर सके। टेम्परेचर, बुखार नापने वाला यंत्र जो हम लोग बुखार नापते हैं, वो गायों के लिए भी रखना चाहिए। वेदर की वेदर की वेदर की तापमान या फार्म में कितना तापमान है, इसको जानकारी के लिए एक।
पड़ती है। दोस्तों thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm, बहुत बहुत।